जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से मैं संदीप डागर स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel DAGAR CONCEPT पर। दोस्तों, जैसा कि हम अनाउंसमेंट कर चुके हैं कि भाइयों मैं आपके लिए लेके आने वाला हूं army का स्पेशल बैच। जो भी मेरे भाई army के एग्जाम की तैयारी करते हैं या जिन्होंने फिजिकल पास कर लिया है, जिनका एग्जाम नवंबर के महीने में है या अक्टूबर के महीने में है, वो हमसे जरूर जुड़े। दोस्तों, army की तैयारी करने वाले को, बच्चे को सबसे ज्यादा जो डर लगता है वो लगता है मैथ सब्जेक्ट से। लेकिन दोस्तों, मैं आपको पूरा विश्वास दिलाता हूं कि जिस दिन आप एग्जाम देने जाओगे ना, उस दिन अगर कोई सब्जेक्ट आपको सबसे आसान लगेगा तो वो होगा मैथ। दोस्तों, आपको विश्वास रखना होगा, जिस दिन भी आप एग्जाम हॉल में बैठोगे आप पाओगे कि जो चीजें आपने क्लास नोट से पढ़ी हैं या जो चीजें मैंने आपको यहां बोर्ड पे पढ़ाई हैं, उनसे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। दोस्तों, छह से सात साल का मेरा एक्सपीरियंस है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। दोस्तों, अब तक जितनी भी भर्तियां हुई हैं, आज तक कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने आपको क्लास में चीजें पढ़ाई और उस क्लास नोट से बाहर कोई क्वेश्चन आया हो। पूरे के पूरे क्वेश्चन, पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन army में जो एग्जाम में आपको मिलेंगे वो आपको वही मिलेंगे जो या तो आपकी कॉपी में लिखे हुए होंगे या जो आपको यहां पे बोर्ड पे कराए जाएंगे। लेकिन दोस्तों, आपको हम पे विश्वास रखना होगा, हमसे पूरी चीजों को पढ़ना होगा और अच्छे साथ साथ प्रैक्टिस करनी होगी। चलिए दोस्तों, तो आज हम इस बैच की शुरुआत करते हैं और शुरुआत करते हैं घनमूल टॉपिक से। दोस्तों, जब इसका क्वेश्चन एग्जाम में अपने सामने देखने को मिलता है तो बच्चे डर जाते हैं, उनको लगता है कि पता नहीं ये क्या आ गया, इसमें क्या चीज है, मैं ऐसा क्या करूं, ये तो मेरे को आता ही नहीं। लेकिन दोस्तों, आप वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो को पूरा देखने के बाद आप पाएंगे कि सच में सर ने जो टॉपिक के शुरुआत में बात कही थी वो की वो चीजें हमें एक घंटे के बाद फील हुई है। तो चलिए दोस्तों, हम शुरुआत करने वाले हैं आज के अपने इस टॉपिक की, घनमूल की। दोस्तों, घनमूल टॉपिक पढ़ने से पहले या आप टॉपिक कोई भी पढ़ें, सबसे पहले अपने को यह पता होना चाहिए कि भी जो चीज हम पढ़ने जा रहे हैं उसका मतलब क्या है। दोस्तों, अगर मतलब का ही नहीं पता होगा तो फिर आगे बढ़ने का कोई फायदा नहीं है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे कि भाई हमारे सामने जो ये शब्द लिखा हुआ है घनमूल, इस शब्द का मतलब क्या है। दोस्तों, घनमूल शब्द का मतलब अपने को तब समझ आएगा जब हमें यह समझ आ जाएगा कि भाई इस घन शब्द का मतलब क्या होता है, क्यूब शब्द का मतलब क्या है, घन शब्द का मतलब क्या है। दोस्तों, घन शब्द का मतलब होता है जब भी हम किसी संख्या को तीन बार गुणा करते हैं, जब भी हम किसी संख्या को तीन बार गुणा करते हैं और तीन बार गुणा करने से जो रिजल्ट हमारे पास आता है उस रिजल्ट को उस संख्या का घन कहते हैं जिसको हमने तीन बार गुणा किया है। दोस्तों यहां पे मैंने आपके सामने दो को तीन बार गुणा करके लिख दिया है, तो आप दो की दो में गुणा करेंगे तो चार आएगा, चार की दो में गुणा करेंगे तो आठ आएगा। तो आप पाएंगे कि भाई दो का जो घन हमारे पास प्राप्त होगा वो प्राप्त होगा आठ। दोस्तों अगर हमने यहां पे दो को तीन बार गुणा कर दिया है तो आप इसको लिख सकते हो दो की पावर में तीन, और दो की पावर तीन को हम किसके बराबर कह सकते हैं दोस्तों? आठ के बराबर। दोस्तों वास्तविकता यह है कि कई बार अपने को यह भी नहीं पता होता कि इस पावर तीन का मतलब क्या होता है। दोस्तों जब भी आपको किसी संख्या की पावर में तीन दिखाई देगा तो आप समझ जाएंगे कि भाई ये तो वो वही घन है जो सर ने हमें क्लास में बताया था। मतलब घन शब्द का मतलब है किसी भी संख्या को तीन बार गुणा करना। तो इसका मतलब पांच की पावर में अगर तीन लिख दिया गया है तो इसका मतलब पांच को तीन बार गुणा करने से जो रिजल्ट हमारे पास आया है वो आया है 125। तो दोस्तों घन शब्द का मतलब है किसी भी नंबर को तीन बार गुणा करना, या आप कह सकते हैं कि अगर आपको किसी संख्या की पावर में तीन दिखाई देता है तो आप उसे घन से पढ़ेंगे, क्यूब से पढ़ेंगे। यहां दो की पावर तीन बराबर आठ है तो आप आगे से इसे पढ़ोगे कि भाई दो का जो घन होता है वो आठ होता है। पांच की पावर में तीन बराबर 125 है तो आप इसे पढ़ेंगे कि भाई पांच का जो घन होता है वो कितना होता है, 125। तो दोस्तों उम्मीद है आप घन शब्द का मतलब समझ पाए होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि भाई ghanmul शब्द का मतलब क्या है। अगर घन शब्द का मतलब अपने को समझ आया है तो अब हम ghanmul शब्द का मतलब अच्छे से समझ पाएंगे। ghanmul शब्द का मतलब दोस्तों अभी हम समझने वाले हैं, ध्यान से देखना। देखो ghanmul शब्द दोस्तों दो चीजों से मिलके बनता है, एक तो घन और दूसरा मूल। जैसे मैं लिखता हूं कि भाई 125 का ghanmul ज्ञात करें। 125 का ghanmul ज्ञात करने का मतलब है कि भाई 100 जो 25 हमने लिख दिया है वो एक ऐसी संख्या है जो किसी नंबर को तीन बार गुणा करने से आती है। मैंने कहा दोस्तों ghanmul यानी कि दो शब्दों से मिलके बनता है, एक तो घन और दूसरा मूल। घन का मतलब है एक ऐसा नंबर जो किसी संख्या को तीन बार गुणा करने से आता है, और मूल का मतलब है हमें यह बताना है कि भाई ये जो नंबर है 125, ये किस संख्या को तीन बार गुणा करने से आया है। तो दोस्तों हमें पता है कि जब हम पांच को तीन बार गुणा करते हैं तो हमारे पास रिजल्ट निकल के आता है 125। तो हम कहेंगे कि भी 125 का जो ghanmul होता है वो होता है पांच। दोस्तों मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, घन शब्द का मतलब है किसी भी नंबर को तीन बार गुणा करना। ghanmul का मतलब है किसी संख्या के बारे में यह बताना कि वो संख्या किसको तीन बार गुणा करने से प्राप्त होती है। मैं लिख देता हूं चौसठ, चौसठ का ghanmul ज्ञात करिए। तो इसका मतलब है हमें दोस्तों यह बताना है कि ये चौसठ किस नंबर को तीन बार गुणा करने से आया है। तो दोस्तों चौसठ गुणा चौसठ आता है चार को तीन बार गुणा करने से, तो हम बोलेंगे कि भाई जो चौसठ है उसका ghanmul है चार। लेकिन दोस्तों एग्जाम में हमारे पास छह अंकों तक की ग-, संख्याओं के ghanmul पूछे जाते हैं। जैसे मैं लिखता हूं कि भाई आपसे पूछ लिया कि जी इक्यानवे हजार एक सौ पच्चीस का ghanmul ज्ञात करें। दोस्तों 125 का तो आप ghanmul बता सकते हैं देखते के साथ, लेकिन इक्यानवे हजार एक सौ पच्चीस का ghanmul अगर आपसे पूछ लिया जाए तब आपको दिक्कत होगी। तो दोस्तों इस चीज को हम आसान कैसे बना सकते हैं, चुटकियों में हम इस चीज को कैसे सोल्व कर सकते हैं, उसके लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। चलिए दोस्तों थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं और अगली बात पे चलते हैं। दोस्तों ghanmul सीखने के लिए ghanmul कैसे निकालते हैं, छह अंकों तक की संख्याओं को आसान बनाने के लिए हमें दोस्तों कम से कम एक से दस तक की संख्याओं के घन अपने को याद होने चाहिए। अगर दोस्तों एक से दस तक की संख्याओं के घन अगर अपने को अच्छे से याद होते हैं तो दोस्तों किसी भी संख्या का ghanmul हम चुटकियों में निकाल सकते हैं, चुटकियों में निकाल सकते हैं। दोस्तों आप मेरे साथ जुड़े रहिए, ठीक आधे घंटे के बाद ये चीज आप खुद फील करोगे कि यार सर ने जो कहा था वही हमने करके दिखा दिया। दोस्तों मैंने आपके लिए एक से पच्चीस तक की संख्याओं के घन यहां पे लिख दिए हैं, लेकिन दोस्तों अपने को आवश्यकता है तो केवल एक से दस तक की संख्याओं के घन की। दोस्तों एक से पच्चीस इसलिए लिख दिए हैं कि आप जब और टॉपिक पढ़ेंगे चाहे आप कोई भी टॉपिक पढ़ें, परसेंटेज पढ़ें, सीआई पढ़ें, चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ें, साधारण ब्याज पढ़ें, एक्स वाई जेड कोई भी टॉपिक पढ़ें, मेंसुरेशन या जी क्षेत्रमिति पढ़ें, तो इन घन की अपने को आवश्यकता पड़ती रहेगी। इसलिए दोस्तों ये आपने 1 से 25 तक याद करने हैं, लेकिन ghanmul के लिए मात्र 10 तक की संख्याओं के घन अगर अपने को याद होते हैं तो हम आसानी से किसी भी संख्या का ghanmul निकाल पाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है ये आपको याद होंगे, नहीं याद है तो आप मेरे साथ एक बार बोलिए। बोलिए 1 का घन कितना होता है? 1। बोलिए 2 का घन कितना होता है? 8। बोलिए 3 का घन कितना होता है? 27। 4 का घन कितना होता है? 64। 5 का घन कितना होता है? 125। 6 का घन कितना होता है? 216। 7 का घन कितना होता है? 7 का घन कितना होता है? 343, 343। 8 का घन कितना होता है? 512। 9 का घन कितना होता है? 729। 10 का घन कितना होता है? 1000। उम्मीद है दोस्तों आप मेरे साथ साथ ये चीजें बोल पा रहे होंगे। फिर से एक बार हम पढ़ते हैं। बोलिए 1 का घन कितना? 1। बोलिए 3 का कितना? 27। बोलिए 5 का कितना? 125। बोलिए 7 का कितना? 343। बोलिए 9 का कितना? 729। बोलिए 10 का कितना? 1000। बोलिए दोस्तों 8 का कितना? 512। 6 का कितना? 216। 4 का कितना? 64। 2 का कितना? 8। और 1 का कितना? 1। 1 के लिए 1, 2 का 8, 3 का 27, 4 का 64, 5 का 125, 6 का 216, 7 का 343, 8 का 512, 9 का 729 और दोस्तों 10 का 1000। चलिए दोस्तों उम्मीद है आपने मेरे साथ साथ बोले होंगे और कुछ चीजें आपके माइंड में स्टोर हो पाई होंगी। दोस्तों ये मैंने 1 से 25 तक की संख्याओं के घन आपके लिए यहाँ पे लिख दिए हैं, तो आप इनको अच्छे से नोट करिएगा और इनको याद भी करिएगा। चलिए दोस्तों हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और अगली चलते हैं अगले स्टेप पे। दोस्तों सबसे पहले अपने को इकाई घन 1 से 10 तक के घन तो याद होने ही चाहिए, उसके साथ साथ अपने को दोस्तों दूसरी जो चीज याद होनी चाहिए वो होनी चाहिए इकाई अंक। आप बोलोगे गुरुजी ये इकाई अंक का मतलब क्या है? तो दोस्तों पहले आप मतलब समझ लीजिए, फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये आपको याद कैसे होंगे और मैं दोस्तों अगली 2 मिनट में आपको ये चीजें याद भी करा दूंगा। देखिए दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे दोस्तों इकाई अंक का मतलब क्या है। दोस्तों अगर मैं आपसे पूछता हूं कि आप मेरे को ये बताइए कि भाई 11 का जो घन होता है वो कितना होता है, आप बोलेंगे कि गुरुजी 11 का जो घन होता है वो 1331 होता है। आप मेरे को बताइए इस 11 में इकाई अंक क्या है? आप बोलेंगे सर 1 है। मैंने कहा कि इसका घन करने के बाद जो संख्या आई उसका इकाई अंक क्या है? आप बोलेंगे सर एक है। तो दोस्तों इस इकाई अंक का मतलब यही है कि जब किसी संख्या का इकाई अंक एक होता है तो उसका घन करने पर जो संख्या प्राप्त होती है उसका भी इकाई अंक कितना आता है? एक। तो दोस्तों आपने एक के लिए याद करना है एक। इसी तरह अगर मैं आपसे पूछूं कि आप मेरे को बताइए चौदह का जो घन होता है वो कितना होता है, तो दोस्तों आप बोलेंगे चौदह का जो घन होता है वो सत्ताईस सौ चौवालीस होता है। इसका मतलब अगर किसी संख्या का इकाई अंक चार होता है तो उसका घन करने के बाद जो संख्या आती है उसका भी इकाई अंक दोस्तों कितना आता है? चार। देखिए आप मेरे को बताइए एक के लिए क्या आएगा? आप बोलेंगे सर एक के लिए तो एक आएगा। आप बताइए चार के लिए क्या आएगा? चार आएगा। पांच के लिए क्या आएगा? पांच आएगा। छह के लिए क्या आएगा? छह आएगा। नौ के लिए क्या आएगा? नौ आएगा। जीरो के लिए दोस्तों क्या आएगा? जीरो आएगा। दोस्तों आप देख पा रहे हैं छह अंक हमारे पास ऐसे हैं जिनमें इकाई अंक चेंज ही नहीं होता। एक का क्या रहेगा? एक। चार का क्या रहेगा? चार। पांच के लिए क्या आएगा? पांच। छह के लिए क्या आएगा? छह। नौ के लिए क्या आएगा? नौ। और जीरो के लिए क्या आएगा? जीरो। बोलिए मेरे साथ, एक के लिए क्या आएगा? एक। चार के लिए क्या आएगा? शाबाश, चार। पांच के लिए क्या आएगा? पांच। छह के लिए क्या आएगा? छह। नौ के लिए क्या आएगा? नौ। जीरो के लिए क्या आएगा? जीरो। बताइए चार के लिए क्या आएगा? चार। पांच के लिए पांच। एक के लिए एक। चार के लिए चार। जीरो के लिए जीरो। उम्मीद है दोस्तों एक चार पांच छह नौ जीरो को आप याद कर चुके होंगे। इधर देखिए दोस्तों, दो के लिए बताइए क्या आता है? आप बोलेंगे सर आठ, आठ आता है। आप बताइए आठ के लिए क्या आता है? आप बोलेंगे सर दो आता है। दो के लिए क्या आएगा? आठ। आठ के लिए क्या आएगा? दो। आप बताइए तीन के लिए क्या आएगा? सात आएगा। सात के लिए क्या आएगा? तीन आएगा। दोस्तों दो के लिए आठ, आठ के लिए दो, तीन के लिए सात, सात के लिए तीन। एक चार पांच छह नौ जीरो वो अंक है जिनका इकाई अंक बदलेगा ही नहीं। दो के लिए आठ, आठ के लिए दो, तीन के लिए सात, सात के लिए तीन। उम्मीद है दोस्तों ये चीजें आपको याद हो चुकी होंगी। एक चार पांच छह नौ जीरो नो चेंज, दो के लिए आठ, आठ के लिए दो, तीन के लिए सात, सात के लिए तीन। दोस्तों दो चीजें अगर आपको याद हो जाती हैं, एक तो आपको इकाई अंक याद होने चाहिए, दूसरा आपको एक से दस तक की संख्याओं के घन याद होने चाहिए, तो आप दोस्तों किसी भी संख्या का ghanmul आसानी से निकाल पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं किसी भी संख्या का ghanmul हम चुटकियों में कैसे निकालते हैं। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे और अपने सेशन को आगे बढ़ाते हैं। चलिए सबसे पहले दोस्तों एक क्वेश्चन हमने यहां पे लिया है, तो दोस्तों अभी आप अपने दिमाग को खाली रखिएगा।
देखो एक्चुअल में दोस्तों होता क्या है कि जैसे ही क्वेश्चन हम देखते हैं अपना दिमाग दौड़ाना शुरू कर देते हैं। दोस्तों आप शांति बनाए रखिए, क्वेश्चन मैं आपके लिए प्रैक्टिस के लिए ढेर सारे लेके आया हूं, ढेर सारी प्रैक्टिस करेंगे हम। आपको ये वीडियो देखने के बाद आपके पास किसी भी राइटर की कोई भी बुक हो, आप ghanmul के क्वेश्चन को आसानी से खुद कर पाएंगे। आपके एग्जाम में आए हुए सवाल आप चुटकियों में सोल्व कर पाएंगे। बस आप मेरे साथ जुड़े रहिए। दोस्तों सबसे पहले दो एग्जाम्पल आप मेरे से सीखिए, दो एग्जाम्पल मेरे से सीखने के बाद आपको मेरी आवश्यकता रहेगी नहीं। बस खाली प्रैक्टिस करेंगे, आपके आंसर आते जाएंगे चुटकियों में, चुटकियों में, चुटकियों में। चलिए दोस्तों देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों एक छोटा सा एग्जाम्पल हमने लिया है कि भाई इक्यानवे हजार एक सौ पच्चीस का ghanmul अगर एग्जामिनर अपने से पूछ ले तो हम इस पे कैसे काम करेंगे। दोस्तों बिल्कुल 30 सेकंड के लिए केवल और केवल मेरी बातों को सुनिएगा। देखो दोस्तों, जब भी हम किसी संख्या का ghanmul निकालते हैं ना, कुछ नहीं करते। जब भी हम किसी संख्या का ghanmul निकालते हैं तो सबसे पहले उस संख्या के इकाई अंक को देखते हैं कि भाई यूनिट प्लेस पे इकाई अंक पे कौन सा अंक है। तो दोस्तों आप पाएंगे कि इस संख्या का जो इकाई अंक है 5 है। और बोलिए 5 के लिए मैंने आपको क्या याद कराया था? आप बोलेंगे सर 5 के लिए तो 5 याद कराया था। तो दोस्तों 5 के लिए आप लिख दीजिए 5। इसके बाद आपने एक छोटा सा काम करना है, कितनी बड़ी संख्या है कितनी छोटी संख्या है उस संख्या के दो अंकों को कट कर देना है। दोस्तों मैंने कहा सबसे पहले आप ये देखिए कि संख्या का इकाई अंक क्या है। आपने बोला सर इकाई अंक 5 है और 5 के लिए तो 5 आता है। फिर दोस्तों मैंने कहा कि उस संख्या के आप दो अंकों पे कांटा लगा दीजिए। गुरुजी कांटा लगा दिया। अब दोस्तों तीसरा स्टेप ध्यान से सुनिए। तीसरा स्टेप क्या है कि जो अपने पास संख्या बची हुई है आप ये देखिए कि वो किस किस संख्या के घन के बीच में आती है। दोस्तों अगर आपको घन याद नहीं है तो आप एक छोटा सा काम करिए, 1 से 10 तक के घन अपनी कॉपी पे अपने पेज पे लिख के बैठ जाइए। बस थोड़ी सी हेल्प वहां से ले लीजिए। आज की तारीख के बाद आपको ghanmul की क्लास जिंदगी में दोबारा देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस आप 10 तक के घन याद कर लीजिएगा। दोस्तों मैंने कहा पहले तो आप क्या काम करिए, इकाई अंक देखिए 5 है, 5 के लिए 5 आता है। फिर आप संख्या के दो अंकों को कट कर दीजिए। फिर जो ये संख्या बच जाएगी आप दोस्तों ये देखिए कि ये संख्या किस किस के घन के बीच में आती है। 4 का घन होता है 64, 5 का घन होता है 125। 4 का घन 64, 5 का घन 125। दोस्तों 91 4 और 5 के घन के बीच में आता है। तो दोस्तों कुछ, कुछ मत कीजिए, आप ये देखिए 4 और 5 में छोटा अंक कौन सा है। आप बोलेंगे सर 4 है। तो दोस्तों इस 5 के साथ 4 लिख दीजिएगा। इस सवाल का जो अपने पास आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा 45।
फिर से सुनिए, सबसे पहले इकाई अंक को देखना है, दो अंकों को कट करना है, बचे हुए नंबर को चेक करना है कि वो किस किस संख्या के घन के बीच में आया। दोस्तों जिस जिस संख्या के घन के बीच में आएगा ना, उसमें से छोटे को ले लेना है। पांच के साथ यानी इकाई अंक के साथ छोटा लिखते ही अपने पास आंसर आ जाएगा 45। चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आप देखिए क्वेश्चन नंबर दो। दोस्तों आप कहो तो ये क्वेश्चन भी मैं करा दूं या आप खुद करोगे, करके देखोगे? चलो करिए आप, आप करिए दोस्तों। पांच सेकंड का टाइम है आपके पास, उम्मीद है पांच सेकंड में आप ये क्वेश्चन कर पाएंगे। पांच से सेकंड से ज्यादा का टाइम आपको इस क्वेश्चन को करने में नहीं लगेगा, उम्मीद है आपसे। दोस्तों हमसे पूछा है छियालीस हजार छह सौ छप्पन का घनमूल क्या है। चलो अब आप कॉपी पेन बंद करिए, सामने देखिए बोर्ड पे। दोस्तों छह के लिए बताइए क्या आएगा? आप बोलेंगे सर छह के लिए तो छह आता है। दोस्तों दो अंकों को कट कर देना है, आप पाएंगे छियालीस, तीन का घन सत्ताईस, चार का चौसठ, तीन और चार के बीच आएगा। दोस्तों यहाँ पे तीन लिख देंगे, इस सवाल का आंसर अपने पास कितना आ जाएगा? छत्तीस। दोस्तों बढ़े आगे, चलिए देखो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन लिखा हुआ है एक सौ पिचहत्तर छह सौ सोलह का घनमूल बताइए। दोस्तों अब मैं इस पेन का यूज नहीं करूंगा और उम्मीद है अब आप भी पेन का यूज नहीं करेंगे, बगैर पेन का यूज किए हम अपने सवाल का आंसर निकालेंगे। सबसे पहले संख्या के इकाई अंक को देखेंगे, छह है, आप बताइए छह के लिए क्या आता है? आप बोलेंगे सर छह के लिए तो छह आता है। तो दोस्तों हमने छह के लिए छह लिख दिया। आप दो अंकों को कट कर दीजिए। दोस्तों दो अंकों को कट कर दिया। आप ये देखिए कि एक सौ पिचहत्तर किस किस संख्या के घन के बीच में है। आप बोलेंगे सर पांच और छह के बीच में है, तो मेरे भाई छोटे पांच को लिख दीजिए, छह यहां था, पांच और लिख देंगे तो आंसर आ जाएगा छप्पन। बढ़ते हैं आगे, चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार देखिए, फिर से वही काम करना है, वीडियो को स्टॉप कीजिए, आंसर निकालिए, नहीं तो फिर सुनिए। मैंने कहा दोस्तों इकाई अंक चार है, चार के लिए आ जाएगा चार, चार के लिए चार आ जाएगा, दो अंकों को हम कट कर देंगे। पिचासी बताइए किस किस के बीच में है? आप बोलेंगे सर चार और पांच के बीच में है, तो मेरे भाई चार के साथ चार लिख देंगे, चार के साथ चार लिख देंगे, तो दोस्तों हमारे पास इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा फोर्टी फोर। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों आगे। क्वेश्चन नंबर पांच लिखा हुआ है अड़सठ हजार नौ सौ इक्कीस का घनमूल बताइए। दोस्तों देखो कुछ भी नहीं करेंगे हम, एक के लिए बताइए क्या आएगा? आप बोलेंगे सर एक आएगा, दो अंकों को कट कर देंगे, बचेगा नंबर 68। आप बताइए 68 किस किस संख्या के घन के बीच में है? आप बोलेंगे चार और पांच के बीच में है। दोस्तों चार लिख देंगे, एक पहले से है, सेकंड अंक चार अंक, ढाई का अंक अपने पास चार आएगा, तो इसका मतलब इस प्रश्न का आंसर अपने पास आ जाएगा 41 यानी कि इकतालीस। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन लिखा हुआ है दो सौ सतासी चार सौ छियानवे की पावर एक बटा तीन। दोस्तों पावर में एक बटा तीन से मतलब भी Cube Root से होता है, ghanmul से होता है। कई बार क्या होता है कि अगर हमने ये चीजें नहीं देखी, नहीं पढ़ी, तो हमें पता ही नहीं चलता कि ये एग्जामिनर ने हमसे क्या पूछ लिया। दोस्तों कुछ नहीं है, इसका मतलब भी ghanmul है। आप बताइए इसका ghanmul कैसे निकालेंगे? बोलेंगे सर छह के लिए तो छह लिख दो, लिख दिया। दो अंकों को काट दो, काट दिया। आप बताइए दो सौ सतासी किस किस के बीच में आएगा? अरे छह का दो सौ सोलह, सात का तीन सौ तैयलीस, दो सौ सतासी आएगा। छह और सात के बीच में छह लिख देंगे तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा छियासठ। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। आठ सौ तीस पांच सौ चौरासी की पावर में फिर से एक बटा तीन है। आप बताइए कैसे करोगे? आप बोलोगे सर चार के लिए चार लिख दो, भाई लिख दिया। दो अंकों को काट दो, भाई काट दिया। आठ सौ तीस किस किस के बीच में आएगा? आप बोलेंगे सर नौ और दस के बीच में आएगा। दोस्तों नौ लिख देंगे, इस सवाल का आंसर आ जाएगा चौरानवे। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। छह सौ चौदह एक सौ पच्चीस का ghanmul, दोस्तों पांच के लिए पांच, दो अंकों को काट देंगे, छह सौ चौदह, आठ का घन पांच सौ बारह, सात, आठ का घन पांच सौ बारह, नौ का घन सात सौ उनतीस, आठ और नौ के बीच में आएगा, पांच पहले से है, आठ के साथ पांच लिखेंगे दोस्तों आंसर आ जाएगा पिचासी। बढ़ते आगे। लिखा हो दोस्तों पैंतीस हजार नौ सौ सैंतीस का ghanmul. देखो एग्जामिनर की सोच दोस्तों अलग-अलग हो सकती है, उसका मन करेगा वो सिंपल तरीके से लिख देगा पैंतीस हजार नौ सौ सैंतीस का ghanmul ज्ञात करें, उसका मन करेगा Cube Root का सिंबल लगा देगा, उसका मन करेगा पावर में एक बटा तीन लिख देगा। एग्जामिनर चाहे सवाल को कैसे भी लिखे, आपको वही काम करना है, तरीका नहीं बदलना है। सात के लिए बोलिए क्या आएगा? तीन आएगा, दो अंक काट देंगे, पैंतीस तीन और चार के बीच में है तो इस सवाल का आंसर आ जाएगा दोस्तों तैंतीस। बढ़ते हैं आगे। दो सौ बासठ एक सौ चौवालीस क्वेश्चन लास्ट है दोस्तों, आप खुद से कीजिए। बताइए चार के लिए क्या आएगा? बोलेंगे सर चार आएगा। कितने अंकों को काटना है? दो अंकों को काटना है। दो सौ बासठ किस किस के बीच में है? दोस्तों छह और सात के बीच में है, छह लिख देंगे, चार पहले से है, छह और लिख देंगे तो दोस्तों अपने पास इस सवाल का आंसर कितना आ जाएगा? चौसठ। बढ़ते हैं दोस्तों आगे। चलिए दोस्तों, उम्मीद है दोस्तों आप वो चीज अच्छे से सीख पाए होंगे। दस क्वेश्चन मैंने आपको प्रैक्टिस कराए हैं, आपके पास कोई भी बुक हो आप उससे प्रैक्टिस कीजिएगा, आपको उस टाइप के सवाल में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब दोस्तों उसी चीज को हम आगे बढ़ाते हुए Cube Root का एक क्वेश्चन आ जाता है जिसमें आपसे दशमलव अंक से रिलेटेड सवाल पूछता है। तो दशमलव अंक से रिलेटेड भी उतना ही आसान होता है जितने हमने वो दस क्वेश्चन आसान किए हैं। बस आप दोस्तों जाइएगा नहीं, बस सुनते जाइएगा। दोस्तों ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। अभी हम सीखने वाले हैं कि भाई दशमलव वाली संख्याओं का अगर हम ghanmul निकालेंगे, Cube Root निकालेंगे, तो दशमलव वाली संख्याओं का हम Cube Root निकालेंगे कैसे। दोस्तों सबसे पहली बात तो आप एक छोटी सी बात ये ध्यान रखिएगा कि यहां से जो सवाल अपने से पूछेगा वो ऐसी संख्या अपने को देगा जो परफेक्ट क्यूब होंगी, पूर्ण घन संख्या होंगी। और दोस्तों पूर्ण घन संख्याओं में पॉइंट यानी कि दशमलव हमेशा तीन के मल्टीपल में चलता है, या तो तीन के बाद या छह के बाद या नौ के बाद या बारह के बाद। आप सोचोगे सर पांच के बाद पॉइंट आ जाए तो भाई साहब नहीं आएगा, वो संख्या पूर्ण घन संख्या नहीं होगी। अगर आप बोलेंगे सर सात के बाद आ जाए तो नहीं आएगा। दोस्तों आपसे सवाल वही पूछेगा जो पूर्ण घन संख्या है, जो संख्याएं पूर्ण घन नहीं होंगी वो सवाल आपसे नहीं पूछेगा। दोस्तों अब मैं आपको सिखाने वाला हूं कि उन संख्याओं का ghanmul आप कैसे निकालोगे जिनमें दशमलव लगा हुआ होता है और जो पूर्ण घन होती है यानी कि परफेक्ट क्यूब नंबर होते हैं। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं हम। देखो दोस्तों सबसे पहले तो आप जिस संख्या का ghanmul निकालने जा रहे हैं भूल जाइए कि उसमें दशमलव लगा ही नहीं। अगर दोस्तों इसमें दशमलव नहीं लगा हुआ होगा तो आप मेरे को बताइए आठ के लिए आप इकाई अंक क्या लिख देंगे? दो लिख देंगे। बाद में तो कुछ काटने के लिए है ही नहीं, तो आठ का जो ghanmul होता है दोस्तों दो ही तो होता है, तो आठ का ghanmul लिख दिया दो। दोस्तों इस सवाल में हमें सीखना है कि दशमलव पे कैसे काम करना है। दोस्तों सुनिए, आप एक छोटा सा काम करिए, ये देखिए कि भाई प्रश्न में जो दशमलव लगा हुआ है वो कितने अंकों के बाद लगा हुआ है। दोस्तों एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, इस सवाल में दोस्तों छह अंकों के बाद दशमलव लगा हुआ है। दोस्तों आप क्या करिए, यहां लिखे हुए नंबर से जितने अंकों के बाद दशमलव आया है उसमें डिवाइड कर दीजिए। दोस्तों छह अंकों के बाद आया है और यहां पे जो नंबर लिखा हुआ है वो नंबर मेरे पास लिखा हुआ है तीन। तो अगर दोस्तों अगर मैं छह में भाग लगाता हूं तीन का, तो हम पाएंगे कि यहां पे जो पॉइंट आएगा ना वो दो अंकों के बाद आएगा। छह में तीन का भाग लगाया तो दो आया, तो इसका मतलब यहां पे आप दो अंकों के बाद दशमलव लगा दीजिए, आपका जो इस सवाल का आंसर बनेगा वो बनेगा जीरो पॉइंट जीरो दो। समझ पाए दोस्तों आप? चलिए कोई बात नहीं, आपने नहीं सीख पाए, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों यहां हमने Cuberoot निकालना है किसका, जीरो पॉइंट जीरो दो सात का। दोस्तों आप मेरे को ये बताइए कि सबसे पहले भाई सत्ताईस का जो ghanmul होता है वो क्या होता है? बोलेंगे सर तीन होता है। आप भूल जाओ, आपको सत्ताईस का पता ही नहीं, आप बस ये ध्यान रखें सात के लिए इकाई अंक क्या आता है। आप बोलेंगे सर सात के लिए तो इकाई अंक तीन आता है, तो मेरे भाई सात के लिए इकाई अंक तीन आता है तो सत्ताईस का ghanmul अपने आप पता चल जाएगा कि तीन होता है। दोस्तों आप ये देखिए कि दशमलव कितने अंकों के बाद आया, एक, दो, तीन। यहां पे क्या नंबर लिखा हुआ है, तीन। आप तीन को तीन से डिवाइड कीजिए एक। दोस्तों यहां एक के बाद हम पॉइंट लगा देंगे तो इस सवाल का अपने पास आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट तीन।
चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सात सौ उनतीस का ghanmul देखिए आप, सात सौ उनतीस का जो ghanmul होता है वो होता है नौ। अगर आपको नहीं पता तो फिर से मैं कहता हूं कि नौ के लिए इकाई अंक क्या आएगा, आप बोलेंगे सर नौ आएगा। पॉइंट काउंट कीजिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। नौ में दोस्तों तीन से डिवाइड कीजिए आप, नौ में तीन से डिवाइड करोगे तीन ही आएगा, तो इसका मतलब हमने यहां दशमलव तीन अंकों के बाद लगाना है, एक दो तीन। अब तीन अंक हो गए, अब आप यहां पॉइंट लगा दीजिए। तो दोस्तों इस सवाल का आंसर हम बोलेंगे zero point zero zero नौ। उम्मीद है दोस्तों समझ पाए होंगे, नहीं समझ पाए होंगे प्रैक्टिस के लिए मैंने दोस्तों सवाल आगे लिए हैं, ये बस आपको सिखाने के लिए है, तो आप सीखते रहिए। देखो ध्यान से, अब आप देखोगे कि यार ये तो बहुत बड़ी संख्या आ गई, सर हम इसको कैसे करेंगे? दोस्तों डरना नहीं, मैंने कहा है कि आप संदीप डागर सर से पढ़ रहे हैं, आपको डरने की आवश्यकता नहीं है। तो आप देखिए ध्यान से, एक सौ अड़तालीस दशमलव आठ सात सात का हमने ghanmul निकालना है। तो दोस्तों आप सबसे पहले भूल जाइए कि इसमें दशमलव है ही नहीं। दोस्तों इसमें अगर दशमलव नहीं होगा तो आप मेरे को बताइए कि भाई हम एक सौ अड़तालीस आठ सौ सतहत्तर का ghanmul कैसे निकालेंगे। दोस्तों सात के लिए हमारे पास आ जाएगा तीन, सात के लिए आया तीन, हम दो अंकों पे कांटा लगा देंगे, एक सौ अड़तालीस बचेगा। एक सौ अड़तालीस होता है पांच के क्यूब और छह के क्यूब के बीच में, पांच का एक सौ पच्चीस, छह का दो सौ सोलह, हमेशा छोटे को लेंगे, पांच और छह में लेंगे छोटे को। तो दोस्तों इसका मतलब यहां अपने पास जो संख्या आएगी वो निकल के आएगी तिरपन। अब दोस्तों सवाल हमारा ये नहीं था कि भाई हमने इसका ghanmul बताना था, हम काम कर रहे हैं दशमलव की संख्याओं पे। तो दोस्तों यहां आप काउंट कीजिए, एक दो तीन, दशमलव है तीन अंकों के बाद, तो तीन में तीन से डिवाइड करेंगे एक, तो दोस्तों तिरपन में हम एक छोटा सा काम करेंगे, तीन के बाद पॉइंट लगा देंगे। तो दोस्तों इस सवाल का जो अपने पास आंसर बनेगा वो बन जाएगा पांच दशमलव तीन। उम्मीद है दोस्तों आप समझ पाए होंगे, नहीं समझोगे एक एग्जाम्पल और देखो। दो के लिए आप मेरे को बताइए क्या आता है, आप बोलेंगे सर आठ आता है। मेरे भाई दो अंकों पे कांटा लगा दीजिए। आप मेरे को बताइए चार सौ चौहत्तर किस किस के बीच में आएगा, आप बोलेंगे सर सात का घन थ्री फोर्टी थ्री, आठ का फाइव वन टू, पांच सौ बारह, ये आएगा सर सात और आठ के बीच। तो दोस्तों सात लिख देंगे। दोस्तों हम सीख रहे हैं कि पॉइंट कहां लगेगा, पॉइंट एक दो तीन चार पांच छह, छह अंकों के बाद है, छह में तीन से डिवाइड किया दो आया, तो दोस्तों यहां दो के बाद पॉइंट लगा देंगे, तो आप पाएंगे इस सवाल का जो आंसर आएगा वो अपने पास आ जाएगा जीरो पॉइंट सात आठ।
उम्मीद है आपको ये चीजें समझ आई होंगी। दोस्तों कुछ नहीं करना, आप सबसे पहले संख्या का घनमूल लिखिए, उसके बाद अगर पॉइंट तीन अंकों के बाद है तीन से डिवाइड कीजिए, आंसर में एक के बाद। छह अंकों के बाद है तीन से डिवाइड कीजिए, आंसर में दो अंकों के बाद। नौ के बाद है तीन से डिवाइड कीजिए, आंसर में तीन के बाद। कुछ करना ही नहीं दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं आगे, अपने इसी सीरीज को आगे बढ़ाएंगे दोस्तों। अब मैं आपके लिए उम्मीद करूंगा कि ये सवाल आपसे खुद हो जाए। आप मेरे से उम्मीद करना कि ये मैं आपको करके दिखाऊंगा। उम्मीद है ये सवाल का आंसर आप खुद दे पाएंगे। दोस्तों मैं फिर से पेन पेपर का यूज नहीं करूंगा, बगैर पेन का यूज किए हम इसका आंसर बताएंगे। चलिए उम्मीद है, बोलिए आंसर ए बी सी या डी। उम्मीद है दोस्तों आपके सही आंसर आ चुके होंगे। बढ़े आगे, चलिए एक बार मैं रिवीजन करा देता हूं। एक के लिए दोस्तों क्या आएगा, एक, दो अंक काट देंगे। सॉरी दोस्तों थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया, इस, इसके लिए हम आपसे माफी चाहते हैं। चलिए दोस्तों फिर से आ गया, एक के लिए एक आ जाएगा, दो अंक काट देंगे, तीन अंक बच गए। दोस्तों सवाल यह है कि पॉइंट कितने के बाद लगेगा, एक दो तीन चार पांच छह, छह में तीन का भाग लगाइए दो। ऑप्शन में देखिए पॉइंट दो अंकों के बाद कहाँ है, आप बोलोगे सी में है, तो दोस्तों इस आंसर का, इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा सी। बढ़ते आगे, चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह, चौसठ के लिए बोलिए क्या आएगा, बोलेंगे सर चार आएगा। काउंट कीजिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तीन से डिवाइड करोगे तीन, किस ऑप्शन में तीन के बाद पॉइंट है, डी ऑप्शन में दोस्तों। इस सवाल का आंसर आ जाएगा डी। बढ़ते आगे क्वेश्चन नंबर तेरह, दोस्तों इसमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। इसका घनमूल पहले निकालिए फिर आप पॉइंट लगाइए। आप मेरे को बताइए आठ के लिए क्या आएगा, गुरुजी दो आएगा, दो अंक काट देंगे। बत्तीस किस किस के घन के बीच आता है, सर तीन और चार के बीच आता है, तो बत्तीस आ जाएगा, बत्तीस हजार सात सौ अड़सठ का घनमूल बत्तीस आएगा। लेकिन दोस्तों इसमें पॉइंट काउंट करिए कितने अंकों के बाद है, एक दो तीन, तीन अंकों के बाद है, तीन के अंकों के बाद है, तीन में तीन का डिवाइड किया एक, जिस पर ऑप्शन में तीन पॉइंट दो लिखा हुआ है वही अपना आंसर है। दोस्तों आप पाएंगे कहां पे लिखा हुआ है, बी में, तो आंसर बोल देंगे बी। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। चलिए दोस्तों वो चीजें पूरी हो चुकी हैं। अब हम एक नया क्वेश्चन पूछ लेता है कई बार एग्जामिनर अपने से, उसकी तरफ हम बढ़ते हैं। देखो यहां पे आपको दिखाई दे रहा है किसी भी पूर्ण घन संख्या का बीजांक एक आठ नौ होता है। बीजांक का मतलब होता है दोस्तों डिजिटल सम। ये है क्या वास्तव में, ये सबसे पहले आप समझिए, उसके बाद आप इस बात को समझ पाएंगे कि ये चीज क्या लिखी हुई है। चलिए दोस्तों, इस चीज को समझाने के लिए हम थोड़ा सा पीछे की तरफ चलते हैं। पीछे की तरफ चलेंगे तो दोस्तों आप पाएंगे कि हमने यहाँ पे आपके लिए घन लिखे थे, आपके लिए घन लिखे थे। जैसे दोस्तों यहां से आप शुरू हो जाइए, एक का घन एक, दो का घन आठ, तीन का घन सत्ताईस, चार का चौसठ, पांच का एक सौ पच्चीस। दोस्तों बीजांक का मतलब होता है किसी भी संख्या के अंकों को तब तक ऐड करना जब तक वो सिंगल अंक में कन्वर्ट ना हो जाए। दोस्तों फिर से सुनिएगा, डिजिटल सम का या बीजांक का या अंकीय योग का मतलब है किसी भी संख्या के अंकों को आप तब तक जोड़िए जब तक वो एक अंक में कन्वर्ट ना हो जाए। आप मेरे को बताइए, यहाँ पे एक है, यहाँ पे आठ है, यहाँ पे सत्ताईस में सात और दो को जोड़ेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, नौ आएगा। आप मेरे को देखिए छह और चार दस, दोस्तों छह और चार दस, छह और चार दस में एक प्लस जीरो एक बन जाएगा। फिर आप देखिए पांच दो सात और एक आठ, एक सौ पच्चीस में आठ बन जाएगा। आप देखिए छह एक सात और दो नौ, आप देखिए नौ बन जाएगा। यहाँ पे तीन चार सात तीन दस, एक प्लस जीरो फिर से एक बन जाएगा। पांच एक छह दो आठ, आठ बन जाएगा। सात दो नौ नौ अठारह, अठारह में एक और आठ कितना बनेगा दोस्तों, नौ बन जाएगा। एक हजार में तो एक ही रहेगा। आप देखोगे तेरह सौ इकतीस में एक तीन चार तीन सात और एक आठ, आठ बन जाएगा। आप देखिए सात और एक आठ, आठ सोलह और दो अठारह, अठारह में आठ और एक नौ बन जाएगा। तो दोस्तों आप इन्हीं एग्जाम्पल से ये देख पा रहे होगे कि एक आठ नौ, एक आठ नौ, एक आठ नौ, एक आठ नौ की रिपीटेशन पुनरावृत्ति चली आ रही है। तो दोस्तों इस बात का मतलब यही है कि अपने से अगर वो पूछ ले कि भाई किसी भी पूर्ण घन संख्या के बीजांक यानी कि डिजिटल सम क्या होता है, आप बोलेंगे सर एक आठ नौ के अलावा तो कोई होता ही नहीं। अगर कोई संख्या पूर्ण घन है तो उसके बीजांक यानी कि डिजिटल सम या तो एक हो सकता है या आठ हो सकता है या नौ हो सकता है। उम्मीद है दोस्तों आप इस बात को समझ पाए होंगे। चलिए उसी पॉइंट पे चलते हैं और देखते हैं दोस्तों हमने अभी जो बात सीखी है उस पे क्या-क्या क्वेश्चन अपने से पूछ सकता है। चलिए दोस्तों ये बात उम्मीद है समझ पाए होंगे। फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं मैं। कोई भी अगर परफेक्ट क्यूब नंबर होता है, पूर्ण घन संख्या होती है, तो उसका डिजिटल सम यानी कि बीजांक या तो एक होगा या आठ होगा या फिर क्या होगा, नौ। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। चलो जिन संख्याओं के बीजांक, दोस्तों जिन संख्याओं का डिजिटल सम एक आठ नौ के अलावा दो तीन चार पांच छह सात आ जाए तो वो कह सकते हैं कि वो संख्या पूर्ण घन संख्या नहीं होगी। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। देखिए अब आपसे सवाल पूछ लिया गया दोस्तों, एग्जाम में आया हुआ सवाल है, आपसे पूछ लिया गया है कि दोस्त आप हमें बस ये बता दीजिए कि निम्न में से कौन सा अंक किसी पूर्ण घन संख्या का बीजांक नहीं हो सकता। बीजांक दोस्त मतलब डिजिटल सम नहीं हो सकता। दोस्तों अगर आपने वो चीज नहीं पढ़ी तो आप इस क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाएंगे। दोस्तों अभी हमने पढ़ा है कि जो पूर्ण घन संख्या होती है उनके बीजांक एक, आठ और नौ होते हैं, तो इसका मतलब हम बोल देंगे भाई इस सवाल के लिए हमारा जो आंसर है वो क्या है, सात। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। चलो दोस्तों एक ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, आपने आपके पास अगर कोई प्रैक्टिस बुक है तो आपने उस प्रैक्टिस बुक में भी ऐसे सवाल देखे होंगे। तो चलिए एक लास्ट टाइप का जो क्वेश्चन हमारे पास बचता है वो यही बचता है कि हमसे पूछेगा कि भाई इस संख्या में किस छोटी से छोटी संख्या से गुणा कर दें या किस छोटी से छोटी संख्या से भाग कर दें कि संख्या जो आए ना वो एक परफेक्ट क्यूब नंबर आ जाए, पूर्ण घन संख्या आ जाए। दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है, ये सवाल एग्जाम में रिपीट होके बार-बार आता है। क्यों आता है दोस्तों? बच्चा इसकी कैलकुलेशन को समझ ही नहीं पाता, वो दिमाग डायरेक्ट लगाता है कि यार मैं क्या करूं इसमें। दोस्तों कुछ नहीं करना, आप सीखिएगा, है ना। देखो दोस्तों अब हम बात करते हैं, जब भी अगर हमसे कभी ऐसा सवाल पूछता है कि भाई किस छोटी से छोटी संख्या से हम गुणा करें या किस छोटी से छोटी संख्या से भाग करें, तो दोस्तों आप हमेशा याद रखिएगा ऐसे सवाल को हम हमेशा गुणनखंड विधि के द्वारा सोल्व करते हैं। ऐसा सवाल चाहे वर्गमूल से रिलेटेड आए चाहे घनमूल से रिलेटेड आए, ऐसा सवाल हमेशा गुणनखंड विधि से सोल्व किया जाता है। अब ये गुणनखंड विधि क्या है और इस प्रश्न का उत्तर क्या है ये जानने के लिए चलिए दोस्तों सीखिए। सवाल है दोस्तों कि भाई छत्तीस सौ को किस छोटी से छोटी संख्या से हम भाग कर दें कि जो रिजल्ट हमारे पास आए वो एक पूर्ण घन संख्या आ जाए। दोस्तों आप इस छत्तीस सौ के गुणनखंड कर लीजिए, यानी कि टुकड़े कर लीजिए। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप बताइए भाई छत्तीस सौ में किस संख्या का पूरा पूरा भाग जाता है, तो आप बोलेंगे सर आप इसको दो से भाग कर दो और छत्तीस सौ को दो से भाग करेंगे तो हमारे पास संख्या जो आएगी वो दोस्तों क्या आ जाएगी, अठारह सौ। आपसे मैं फिर पूछूं कि बताइए दोस्तों अठारह सौ को दो से भाग करेंगे तो क्या आएगा, आप बोलेंगे सर नौ सौ आ जाएगा। दोस्तों मैं फिर से आपसे पूछूं कि आप बताइए नौ सौ को दो से भाग करेंगे तो क्या आएगा, आप बोलेंगे सर चार सौ पचास आएगा। दोस्तों मैं फिर से आपसे पूछूं आप बताइए चार सौ पचास में किसका भाग जाएगा, आप बोलेंगे सर दो का जाएगा। आप बताइए कितना आएगा, आप बोलेंगे सर दो सौ पच्चीस आएगा। मैं फिर पूछता हूं क्या दोस्तों अब दो का भाग जाएगा, आप बोलेंगे सर अब दो का भाग नहीं जाएगा। तो दो के बाद क्या संख्या है, तीन, तीन से डिवाइड कर लेते हैं। दोस्तों तीन से डिवाइड करेंगे, तीन से सात बार में इक्कीस, एक बच जाएगा और तीन से पांच बार में पंद्रह। अब मैं आपसे पूछता हूं क्या भाई फिर से तीन से भाग होगा, आप बोलेंगे सर होगा। तो बताइए क्या आएगा, बोलेंगे सर पच्चीस आएगा। आप बताइए अब किससे भाग होगा, सर अब तो तीन से नहीं होगा।
दो से भी नहीं होगा, तो किससे होगा? आप बोलेंगे सर पांच से होगा। कितनी बार में होगा? पांच बार में। पांच को पांच से फिर डिवाइड करेंगे तो दोस्तों क्या आ जाएगा? एक। तो दोस्तों हमने क्या किया, छत्तीस सौ को तब तक डिवाइड कर दिया जब तक लास्ट में हमारे पास एक नहीं आया। एक जब तक नहीं बचता तब तक हम बार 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 डिवाइड करते रहेंगे, मतलब इसके फैक्टर लेते रहेंगे। तो अब आप पाओगे दोस्तों हमारे पास दो गुना दो गुना दो गुना दो, दो आया चार बार, तीन आया दो बार और पांच आया मेरे भाई दो बार। अब दोस्तों मैं आपसे पूछता हूं, आप हमें यह बताइए कि ghanmul शब्द का, सॉरी घन शब्द का मतलब क्या होता है? आप बोलेंगे सर घन शब्द का मतलब आपने थोड़ी देर पहले ही तो बताया था, जब भी हम किसी संख्या को तीन बार गुणा करते हैं, तीन बार गुणा करने से जो रिजल्ट आता है उस रिजल्ट को ही उस संख्या का घन कहते हैं जिसको हमने कितनी बार गुणा कर दिया, तीन बार। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि हमारे पास कोई भी पूर्ण घन संख्या तब प्राप्त होती है जब हम उस संख्या को हम तीन बार गुणा कर लेते हैं। तो आप एक छोटा सा काम कीजिए, इस गुणनफल में जो संख्या तीन बार गुणा होके आई है उसको देखिए। आप बोलेंगे सर दो गुणा दो गुणा दो, तो मेरे भाई ये तो एक पूर्ण संख्या घन बन जाएगी, ये एक पूर्ण घन संख्या बन जाएगी। आप मेरे को बताइए क्या इस अकेले दो से पूर्ण घन संख्या बनेगी? आप बोलेंगे सर नहीं बनेगी। आप मेरे को बताइए क्या ये दो तीन बार गुणा क्या आया है ये एक पूर्ण घन संख्या बनाएगा? आप बोलेंगे सर नहीं बनाएगा। आप बताइए पांच दो बार गुणा होके आया है, क्या ये पूर्ण घन संख्या बनाएगा? आप बोलेंगे सर नहीं बनाएगा। तो मेरे भाई ये सारी फालतू की चीजें तो लिखी हुई हैं, यही तो हमें नहीं चाहिए, ये फालतू की चीजें लिखी हुई हैं। पूर्ण घन संख्या तो अपने पास यहां पे आ चुकी है दो को तीन बार गुणा करने से। तो दोस्तों इसी को तो हटाना है, तो इसको हटाने के लिए क्या करें? गुरुजी सबकी गुणा कर लो, पता चल जाएगा कितने से डिवाइड करना पड़ेगा। दो की तीन में गुणा करेंगे छह, छह की तीन में गुणा अठारह, अठारह की पांच में गुणा नब्बे, नब्बे की पांच में गुणा करेंगे तो दोस्तों रिजल्ट आएगा अपने पास चार सौ पचास। इसका मतलब है दोस्तों अगर हम यहां पे चार सौ पचास को इससे डिवाइड कर दें तो ये एक्स्ट्रा जो नंबर हमें नजर आ रहे हैं ये हट जाएंगे और हमारे पास जो संख्या बचेगी वो पूर्ण घन संख्या बच जाएगी। दोस्तों मैं फिर से बताता हूं हमने क्या किया। सबसे पहले दोस्तों आप संख्या के टुकड़े करिएगा, तीन तीन के फैक्टर बनाइएगा, तीन तीन फैक्टर, तीन तीन अंकों के जो फैक्टर बन जाए, संख्याओं के जो गुणनखंड बन जाए उसको आप छोड़ दीजिएगा। जो संख्या बच गई उनको आप तीन, उनकी गुणनफल कर, कर लीजिएगा, उनको गुणा कर लेना। उनको गुणा करने के बाद जो गुणनफल आएगा उतने से ही आपको डिवाइड करना पड़ेगा, आपका आंसर आ जाएगा। उम्मीद है दोस्तों आप समझ पाए होंगे। तो इस सवाल का जो आंसर आएगा अपने पास सी ऑप्शन यानी कि दोस्तों चार सौ पचास आ जाएगा। मैं एक बार फिर से कहता हूं, इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में दोबारा रिपीट होके आ सकता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं।
चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ बढ़ते हैं। वही सवाल है दोस्तों, 432 को किस छोटी से छोटी संख्या से गुणा किया जाए कि प्राप्त संख्या एक पूर्ण घन बन जाए। दोस्तों ध्यान रखिएगा, पिछले वाला जो सवाल था उसमें डिवाइड करना था और ये जो सवाल है इसमें गुणा करना है। गुणा करने की बात आएगी तो सवाल को कैसे करेंगे, ध्यान से देखिएगा बोर्ड पे। देखिए दोस्तों कुछ नहीं करना, मैंने आपको समझाया है, गुणा या भाग करने की जब भी बात करेगा तो हम एक छोटा सा काम करेंगे, संख्या के गुणनखंड कर लेंगे। तो भाई 432 में आप बताइए किसका भाग जाएगा? अरे बोलो किसका जाएगा? सर दो का जाएगा, तो करो ना भाई, दो दूनी चार, दो से एक बार, दो से छह बार, फिर से करो दो से एक बार, भाग जाएगा नहीं, दो से आठ बार, फिर से करो दो से, दो से पांच बार, दो से चार बार, फिर से करो दो से, बोलोगे सर सत्ताईस, फिर से करो दो से, अरे दो का नहीं जाएगा, दो दो की रट लगा रखी है तुमने, रुक जाओ भाई, दो से नहीं जाएगा तीन से जाएगा। तीन का भाग करेंगे दोस्तों नौ आ जाएगा, तीन का भाग करेंगे तीन आ जाएगा, फिर से तीन का भाग करेंगे तो मेरे भाई एक आ जाएगा। तो अब आप मेरे को बताइए यहाँ पे अपने पास फैक्टर क्या क्या आए। आप बोले सर दो तो आ गया चार बार, एक दो तीन चार, दो कितनी बार आया चार बार, फिर दोस्तों तीन आया तीन बार। अब आप मेरे को फिर से वही बात समझाइए कि पूर्ण घन संख्या का मतलब क्या होता है। आप बोलेंगे सर पूर्ण घन संख्या का मतलब है किसी भी संख्या को तीन बार गुणा करना। तो दोस्तों किसी भी संख्या को तीन बार गुणा करने का मतलब पूर्ण घन संख्या होता है। तो तीन तीन के फैक्टर बनाइए आप, तीन तीन के गुणनखंड करिए। दोस्तों ये दो तीन बार गुणा है तो ये एक पूर्ण घन संख्या बनेगी। दोस्तों ये तीन तीन बार गुणा है तो ये एक पूर्ण घन संख्या बनेगी। एक्स्ट्रा क्या बच जाएगा, दो बच जाएगा। तो दोस्तों अगर वो भाग करने की बात करता तो इसका मतलब ये होता मेरे को ये दो हटाना है, लेकिन दोस्तों उसने भाग करने की बात नहीं की। आप ध्यान से देखिएगा, उसने कहा है कि भाई किस संख्या से हम इसको गुणा कर दें। तो दोस्तों किसी भी संख्या को पूर्ण घन बनाने के लिए उस नंबर को कम से कम तीन बार गुणा होना पड़ता है, अधिक से अधिक भी तीन बार गुणा होना पड़ता है। मतलब तीन बार गुणा होने पे जो रिजल्ट आता है उसी को पूर्ण घन संख्या कहते हैं। तो दोस्तों एक दो अपने पास है, पूर्ण घन बनाने के लिए दो दो बार और चाहिए, तो इसका मतलब इस सवाल का आंसर दोस्तों हमारे पास निकल के आएगा चार। आप देखिएगा चार किस ऑप्शन में है दोस्तों, बी ऑप्शन में इसका आंसर हमारे पास चार लिखा हुआ है। तो इसका मतलब इस सवाल का जो आंसर आएगा दोस्तों वो आ जाएगा चार। भाग करने की बात करता दो आंसर था, गुणा करने की बात करी, गौर से देखिए कितने दो के और चाहिए। अरे पूर्ण घन बनाने के लिए दो को तीन बार गुणा होना पड़ता है, दो को तीन बार गुणा करने के लिए है तो एक बार, सर जी दो दो बार और चाहिए तो दो की दो में गुणा कर देंगे तो आंसर क्या आएगा चार। समझे?
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। उम्मीद है आप ये चीज अच्छे से समझ पा रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, चलिए दोस्तों ये भी army के एग्जाम का आया हुआ सवाल है, आप प्रैक्टिस करते होंगे तो आपके सामने ये सवाल आएगा। इसमें दोस्तों कुछ भी नहीं है। आप मेरे को बताइए कि भाई आपको मैंने ghanmul निकालना भी सिखाया था, तो आप मेरे को ये बताइए जीरो के लिए आपने क्या बताया था? बोले सर जीरो के लिए तो जीरो आ जाएगा। भाई साहब जीरो लिख दिया। गुरुजी दो अंकों को काट दो, काट दिया। आप मेरे को बताइए 216 किसका घन होता है? आप बोलेंगे सर छह का होता है, छह लिख दीजिए। दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर कितना आ जाएगा? साठ। उम्मीद है इनको करने में अब टाइम नहीं लगेगा दोस्तों आपको। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। Question number next, question number अठारह। दोस्तों ये सवाल आप बताओ, मेरे को कराने की जरूरत पड़ेगी क्या? अरे जीरो के लिए जीरो, दो अंक काट दो, चौसठ किसका घन होता है? चार का, ए ऑप्शन आंसर है। चलिए बढ़िया आगे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, अरे army का आया हुआ सवाल है मेरे भाई, army का आया हुआ। अरे मेरे, मैंने कहा कि ग्यारह का घन होता है तेरह सौ इकतीस, आपको नहीं पता ग्यारह का घन तेरह सौ इकतीस होता है। एक के लिए एक, दो अंकों पे काटा, एक के लिए एक, आया आंसर ग्यारह। दोस्तों ग्यारह आंसर आ जाएगा हमारे पास अपने इस सवाल का। चलिए बढ़ते हैं आगे। इक्कीस सत्तानवे, दोस्तों ये तो मैं बताऊंगा ही नहीं। अरे ये बताने की जरूरत पड़ेगी क्या? सात के लिए तीन, दो अंक काट दिए, दो एक और दो के बीच में है, घन के बीच में है, तो इस सवाल का आंसर बोल दीजिए तेरह। अरे इकाई अंक से इसका आंसर बता सकते थे आप, बताइए सात के लिए क्या आता है? गुरुजी तीन आता है। एक ही ऑप्शन तो मेरे भाई ऐसा है जिसमें तीन इकाई अंक पे है, तो इस सवाल का आंसर तीन, तेरह आ जाएगा। दोस्तों आज की ये जो अपनी क्लास है, उम्मीद है आपको बेहद पसंद आई होगी। अगर आपको ये पसंद आई है तो इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए। जो मेरे भाई army की तैयारी कर रहे हैं, जिनको मैथ से डर लगता है, आप उन सभी तक इस वीडियो को पहुंचाइए और हमसे जुड़िए। ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमसे जुड़े रहिए। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो बिल्कुल अच्छी लगी होगी। चलते हैं, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।